करता है गुड मॉर्निंग सीरीज का ये भाग आज 25 सितंबर 2017। पहले प्रकाश डालते हैं कुछ करंट अफेयर्स मामलों पर जो परीक्षा के हिसाब से महत्वपूर्ण है। उसके बाद देखेंगे क्या कहता है आज का इतिहास। चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट देखिए, 17 सितंबर 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सरदार सरोवर बाँध देश को समर्पित किया। यह बाँध नर्मदा जिले के केव, केवा केवडिया में नर्मदा नदी पर बना है। यह बाँध जो है नर्मदा, उस जिले का नाम भी नर्मदा है, नदी का नाम भी नर्मदा है और उसके केवडिया में बना हुआ है। केवडिया गाँव है मतलब समथिंग ये। नेक्स्ट, जो ये सरदार पटेल मतलब सरदार सरोवर बाँध परियोजना है, इसकी आधारशिला 5 अप्रैल 1961 को रखी गई थी और उस वक्त हमारे भारत के प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट, इस देखिए ये जो बाँध है सरदार सरोवर बाँध, इसका फ़ायदा किस किस स्टेट को होगा? तो वो स्टेट है महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान। नेक्स्ट देखिए, इस परियोजना से 532 किलोमीटर लंबी नर्मदा नदी मुख्य नहर विश्व की सबसे बड़ी सिंचाई नहर होगी। क्योंकि देखिए अभी तक इससे पहले क्या था, एक वो इंदिरा गांधी परियोजना थी जो शायद राजस्थान में थी, वो भारत की सबसे बड़ी परियोजना थी। अब शायद अब इसको नाम दिया जाएगा। दूसरा, इस बाँध के संबंध में एक बात ये हो रहा है कि विश्व का दूसरा और भारत का सबसे बड़ा बाँध है। नेक्स्ट देखिए, इसमें रहा क्रिकेट से बना सरदार सरोवर सरोवर बाँध भारत का सबसे ऊँचा, भारत का तीसरा सबसे ऊँचा एक मीटर बाँध होगा। देखिए हाइट के मामले में तीसरे नंबर पर है और अगर वैसे देखा जाए तो ये भारत का सबसे बड़ा बाँध का बताया गया है और विश्व का दूसरे नंबर पर। ठीक है। नेक्स्ट, देश के दो अन्य सबसे ऊँचे बाँध, पहला नंबर पे भाखड़ा जो कि हिमाचल में, हिमाचल प्रदेश में है 226 मीटर का। दूसरा लखवर बाँध जो कि उत्तराखंड में है एक सौ बानवे मीटर का। मतलब इसकी हाइट की बात की जा रही है, भाखड़ा नांगल की और लखवर बाँध की। नेक्स्ट देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सरदार सरोवर बाँध को देश को समर्पित किया। यह बाँध किस नदी पर है? नर्मदा। नेक्स्ट देखते हैं, 18 सितंबर 2017 को केंद्र सरकार ने वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी रजनीकांत मिश्र को सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी का नया महानिदेशक नियुक्त किया है। तो एसएसबी का नया महानिदेशक कौन है? रजनीकांत मिश्र।
इनका कार्यकाल 31 अगस्त 2019 तक रहेगा। कब तक रहेगा इनका कार्यकाल? 31 अगस्त 2019 तक। इस पद पर वह अर्चना रामासुंदरम का स्थान लेंगे, जो 30 सितंबर 2017 को सेवानिवृत्त होने वाले हैं, यानी कि अभी पाँच दिन बाद। नेक्स्ट देखिए 18 सितंबर 2017 को केंद्र सरकार ने वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी वाईसी मोदी को राष्ट्रीय जाँच एजेंसी एनआईए का महा, नया महानिदेशक नियुक्त किया है। यानी कि एनआईए का नया महानिदेशक कौन है अब? वाईसी मोदी। इनका जो कार्यकाल है वो 31 मई 2021 तक रहेगा। इस पद पर उन्होंने रिप्लेस किसको किया है? शरद कुमार को, ठीक है, जो कि 30 अक्टूबर 2017 को निवृत्त होंगे। अभी काफ़ी टाइम है उनके रिटायर होने में, 30 अक्टूबर 2017 को। फिलहाल में जो ये वाईसी मोदी हैं, अभी जो इनका पद है वो सीबीआई के अपर निर्देशक के रूप में है। चलिए दोस्तों, अब डालते हैं इतिहास पर नज़र। आज ही के दिन 25 सितंबर को 1818 में डॉक्टर जेम्स ब्लंडेल ने, नाम से ही लग गया ब्लंडेल, और खून का मतलब एक बॉडी से दूसरी बॉडी में खून चढ़ाया था पहली बार, ठीक है। हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बस इतना है कि ब्लड चढ़ाने की शुरुआत किसने की? डॉक्टर जेम्स ब्लंडेल ने की। कब की, ये कोई खास महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, आज ही के दिन उन्नीस सौ सोलह में जनसंघ के निर्माता कहे जाने वाले लेखक पत्रकार पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्म हुआ था। इनके बारे में अगर कुछ फैक्ट जाने तो देखिए, पहला यह है कि इन्होंने सिविल सर्विस परीक्षा पास की थी लेकिन नौकरी नहीं की, ठीक है। हालाँकि 11 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ को इनकी रेल यात्रा के दौरान मौत हो गई थी। उससे पहले इन, उससे पहले इनका अगला वो देख लेते हैं। 1948 में साप्ताहिक अवतार अखबार आता था, मतलब वीकली न्यूज़पेपर जो होता है, पाँच जन्य उन्होंने शुरू किया और 1940 में राष्ट्रधर्म नामक एक पत्रिका शुरू की थी। इसके अलावा उन्नीस सौ सड़सठ में जनसंघ के कालीकट अधिवेशन में, जनसंघ के कालीकट अधिवेशन में उन्हें अध्यक्ष चुना गया था। तो बस हमें इतना याद रखना है, जो ये पंडित दीनदयाल उपाध्याय जनसंघ के निर्माता कहे जाते हैं, इनके बारे में एक तो ये कि इन्होंने जनसंघ पाँच जन्य अखबार शुरू किया था जो साप्ताहिक अखबार था। इसके अलावा 1940 में राष्ट्र 1940 में राष्ट्र धर्म नामक पत्रिका जारी की थी और इसके अलावा उन्नीस सौ सड़सठ में इन्हें कालीकट अधिवेशन में अध्यक्ष नियुक्त किया गया था।
देखिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है आज का, 25 सितंबर का। इसमें देखिए, जो हमारे भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी है, इसमें आपने कई बार पढ़ा होगा, सतीश धवन केंद्र से छोड़ा गया, सतीश धवन केंद्र से छोड़ा गया। यही वो सतीश धवन है जिनका 25 सितंबर 1920 को जन्म हुआ था। इनसे जुड़ा हर फैक्ट एक तरीके से ये कहा जाता है कि कहाँ कहीं भी पूछा जा सकता है। पहला फैक्ट, इन्होंने भारत में प्रयोगात्मक फ्लूइड डायनामिक्स रिसर्च का पितामह माना जाता है, यानी कि ये जो रिसर्च थी इन्हीं के नाम से थी। दूसरा, डॉक्टर विक्रम साराभाई के बाद जो पहले अध्यक्ष माने जाते थे, उसके बाद उन्नीस सौ बहत्तर में इन्हें इसरो का चेयरमैन बनाया गया था। अब देखते हैं इन्होंने भारत में क्या-क्या स्पेशल किया था। भारत की पहली सुपरसोनिक विंड टनल जो आई I S C है, बेंगलुरु में लगाने का श्रेय भी नहीं जाता है। दूसरा, इन्होंने सफलतापूर्वक ईशांत I R S और पी एस एल वी के रिमोट सेंसिंग और उपग्रह संचार का कार्यकाल संभाला। भारतीय उप और इसके अलावा भारतीय उपग्रह प्रेक्षण केंद्र श्रीहरिकोटा को अब प्रोफेसर सतीश धवन स्पेस सेंटर के नाम से जाना जाता है, जैसे कि आप न्यूज़ में पढ़ते भी हो कई बार। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। ये बायोलॉजिकल क्वेश्चन भी बनता है, कौन सा ग्रुप किसको रक्तदान दे सकता है? ब्लड ओ ग्रुप वाले किसी को भी ब्लड दे सकते हैं, ठीक है, उन्हें यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। यानी कि एक क्वेश्चन तो यही बन गया कि यूनिवर्सल डोनर किसे कहा जाता है? ओ ग्रुप वालों को ये सब किसी को भी खून दे सकते हैं। ए बी वालों को, ए बी ग्रुप वाले सिर्फ ए बी ग्रुप को ही रक्तदान कर सकते हैं, हालाँकि बाकी सभी ग्रुप से वो खून ले सकते हैं, लेकिन ए बी जो है वो ए बी को ही देता है, बाकी किसी भी ग्रुप का खून है तो ए बी ले सकता है। इसके अलावा बी ग्रुप, सभी के फैक्ट लिखे हुए हैं। देखिए, मैं बायोलॉजी का स्टूडेंट नहीं रहा था जो ज़्यादा अच्छे से इनको एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। ठीक है, देखिए आज का वीडियो कैसा लगा आपको। देखिए आप भी जानते हो मेरे पास अभी थोड़ा संसाधनों की कमी है, एक मार्कर सा नहीं है कि मैं इस पर टिक कर सकूँ, बस ऐसे ही है। लेकिन मेरी तरफ से अपना भरपूर प्रयास यही होता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको दे सकूँ। ठीक है, इसी के साथ जय हिंद दोस्तों, फिर मिलेंगे।